बड़ दिक्कत अछि बाल बच्चा माल जाल सभटा लऽ कऽ गरहितमे छी।
से गुजरै छियै।
निकलि नहि पबै छी।
तऽ इएह एकटा रास्ता अछि कि ओनो
कोनो मौका इमरजेंसी इएह टा रस्ते अछि सभक तऽ घेरले अछि सब तरफ। रास्ता निकलऽवला तऽ इएह टा अछि। आ ओ दिक्कतमे पड़ल छी धियापुता लऽ कऽ आङ्ग समाङ्ग होइए सभटा कच्छर कटै छी घरमे। केना जायब से।
कथी अहाँ सबके?
रास्ता नहि अछि बड़ दिक्कत अछि। डरेवरी पेशेंट होइए बेटी पुतहुके तऽ बड़ गरहितमे छी आओर किछु नहि आओर किछु हैत हमरा रस्तो नहि दैए आओर की देत हमरा? जेहन मुखिया बना दै
नमस्कार दोस्तों, मैं vishnu singh। आज हम पहुंचे हैं झंझारपुर प्रखंड के काको पंचायत के झौआ। तो हमारे साथ मौजूद है इस समय झौआ वार्ड नंबर तीन के लोग और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या बात है, क्या क्यों ऐसी नौबत आ गई कि आज ये लोग इकट्ठे होकर यहाँ पर हमारे पास पहुँचे। तो क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम सुनील कुमार यादव हुआ।
क्या मतलब क्या समस्या है आप लोगों को?
समस्या यही है सर, देखिए चारों भाग पानी भरा हुआ है।
हम्म।
दो बार सुभाष दास जी बना, उसको भी बोले हैं रास्ता बनाने के लिए, वो भी नहीं सुना है। उसके बाद साकिर रैन भी बना है, वो भी नहीं सुना है। अभी देखिए बरसात का टाइम है, अभी जहाँ से निकलते हैं माल भैंसी लेकर के, बैग लेकर के निकलते हैं, कोई बीमार पड़ते हैं, हमको गाली पड़ता है। और देखिए चारों तरफ घेरा हुआ है, बीच में हम फंसे हुए हैं। यहाँ जो है हुसैनी शाह पाँच कड़ी छोड़ा हुआ है ज़मीन, उसको हम बनवाने के लिए कह रहे हैं मुखिया को, सरपंच को, सरपंच को ये आवेदन लिख के बोलने के लिए भेजा था, हम भेजो उसको। अब मुख्य सरपंच को कोई बोल दिया है, मत भेजो इसको, नहीं सरपंच नहीं आया।
पांच कड़ी, पांच कड़ी जब
मात्र पाँच कड़ी के हमको भरवा बनवा दीजिए पक्का, हम वही से निकलेंगे, वही से अपना काम करेंगे सारा।
तो हम पांच कड़ी सबसे पहले जमीन आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ कुछ महिलाएं भी हैं, हम उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे क्या समस्या है। की चाची कथी दिक्कत है यहाँ सबके?
रास्ता नहि अछि बड़ दिक्कत अछि। डरेवरी पेशेंट होइए बेटी पुतहुके तऽ बड़ गरहितमे छी आओर किछु नहि आओर किछु हैत हमरा रस्तो नहि दैए आओर की देत हमरा? जेहन मुखिया बना दै छै भोट लऽ लैए किछो नहि दैए।
पच्चीस तीस सालसँ छियै।
रोड कहियो नहीं बनलै?
कहियो नहि बनलै। लोक पार होइ छियै पानि जाइ छै रोडपर लोक गाली पढ़ैए सबके। आइ जे कोनो दुखित भऽ जाय मरीज हैत कोना लऽ कऽ टपब? हमसब ताहि दिक्कतमे छी रस्ताके दिक्कतमे।
वोट दै छियै? वोट दै छियै
हँ भोट दै छियै। भोट दऽ रहल छियै हुनका हम।
तऽ मुखिया के किया नहीं कहै छियै?
मुखियाके कहै छियै मुखिया नहि सुनैए। मुखिया सुनबे नहि करैए। तऽ हमसब आब की करब?
तो आप देख सकते हैं झौआ गांव में लगातार समस्या बनी हुई है रोड की, मुख्य सड़क जिससे कि ये, ये लोग बेचारे सड़क पर जाए। हम आपको विजुअल में भी दिखाने की कोशिश करेंगे। इतना छोटा रास्ता है कि जहां से दो आदमी भी एक साथ नहीं गुजर सकते हैं और उस रास्ते से लगातार इन महिलाओं को गुजरना पड़ता है। चाची, अ, कते दिक्कत होइए एहि दिशा से गुजरै छियै?
बड़ दिक्कत अछि बाल बच्चा माल जाल सभटा लऽ कऽ गरहितमे छी। निकलि नहि पबै छी।
तऽ इएह एकटा रास्ता अछि कि ओनो
कोनो मौका इमरजेंसी इएह टा रस्ते अछि सभक तऽ घेरले अछि सब तरफ। रास्ता निकलऽवला तऽ इएह टा अछि। आ ओ दिक्कतमे पड़ल छी धियापुता लऽ कऽ आङ्ग समाङ्ग होइए सभटा कच्छर कटै छी घरमे। केना जायब से पार नहि होइके जगह अछि।
की नाम भेल अहाँके?
हमर नाम संगीता देवी।
संगीता देवी। तो आप देख सकते हैं महिलाओं और पुरुषों का किस तरह से यहाँ पर जो है वो आक्रोश है।
क्या नाम हुआ आपका?
बाल करने ज़्यादा नाम हुआ।
किस तरह की समस्या है आपको?
समस्या है रोड का बहुत दिक्कत है यहाँ पे हमके। ये बहुत दिन से थाल खींच होता है तो बहुत दिक्कत होता है। कहीं भी जाते हैं डिलीवरी पर्सन कोई भी दिक्कत आता है तो बहुत दिक्कत होता है हमको। मुखिया को बोले साकिर को बोले सुबंश को बोले ये सब कोई नहीं सुनता है हमको।
कोई नहीं सुनता है।
कोई नहीं सुनता है। ये रोड पाँच करी दिया है मुस्तकीम अब पाँच करी ये भी रोड हमें नहीं बनाना है। बना रहा है कोई भी नहीं बना रहा है। मुखिया सरपंच किसी को बोले हैं नहीं बना रहा है। बहुत दिक्कत है ये थाल खींच बहुत है। देखिए इधर पानी में हम लोग जाते हैं भरे भरे हुए पानी में। ठीक है जी बहुत दिक्कत है यहाँ से पच्चीस छब्बीस साल से बहुत दिक्कत है।
बंद कर दिया। यहाँ पर कुछ बुजुर्ग भी मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर यहाँ पर क्या समस्या है। बाबा, क्या नाम हुआ आपका?
जोगिंदर यादव।
किस तरह की समस्या है आपको?
बहुत समस्या है कि उन्नीस सौ बिरानवे से यहाँ है, समझे? उससे सुबह पंद्रह साल रहा, वो नहीं रास्ता दिया। साकिर मुखिया पाँच साल रहा, वो भी नहीं दिया। अब विदेशी राम में पाँच साल से है ये है, वो भी नहीं। कहते हैं तो कुछ गुदानबे नहीं करता है, समझे? हम लोग गरीब आदमी हैं, आ किसको कहें, जिसको कहते हैं तो गाड़िए बात देता है। क्या करें, मजबूर हैं, इससे बेसी क्या कहें सर।
तो आप देख सकते हैं इनकी क्या मजबूरी है। इनके पास सिर्फ पांच कड़ी का एक रास्ता है जिसे चाहते हैं ये लोग की ढलाई हो जाए और वो रास्ता चलने योग्य बन जाए। क्या चाहते हैं आप लोग? आप लोग क्या चाहते हैं
चलने के बहुत ढलाई भऽ जायत नहि तऽ
चलने के लिए जे ई रास्ता
कि वो पांच
चलैमे तऽ
ढलाई हो
कड़ी का रास्ता ठीक हो जाए?
हाँ हाँ ठीक हो जाए जी हो जाए।
तो इनकी मांग सिर्फ इतनी है कि पांच कड़ी का जो रास्ता है इनका वो सही हो जाए, जिससे कि ये लोग वहां से निकल सके, साइकिल से मोटरसाइकिल से यूज कर सके। लेकिन आगे उसको भी घेरा जा चुका है, जिससे कि इनका वहां से भी निकलना दूभर है। तो हम जो है यही मांग करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और मुखिया, विधायक, सांसद के पास पहुंचाएंगे, क्योंकि 2024 का इलेक्शन आ रहा है और फिर झौआ में वो लोग इन्हीं लोगों से वोट मांगने आएंगे, इसी इन्हीं माताओं से, इन्हीं बुजुर्गों से वोट मांगेंगे हाथ जोड़ के। और तब क्या आप लोग वोट देंगे उनको?
नहि नहि देबै नहि देबै
वोट दबाए,
आब नहीं देंगे।
कोइ नहि देबै नहि देबै।
वोट दबाए।
कोई नहीं देते।
तो देखिए लोग बहिष्कार करेंगे वोट का, क्योंकि इनका काम नहीं हुआ है, इन्हें रास्ता नहीं मिला है, इन्हें इनका अधिकार नहीं मिला है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, ताकि इन लोगों को इनका अधिकार मिल सके। इन शब्दों के साथ फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप लोग देखते रहे Khabar Aas Pass. जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।